Hello friends, कैसे हैं आप लोग? My name is Jignesh Parmar, welcome to my YouTube channel Jigs Pharmacy. So आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे hammer mill. So let's start. So हमने लेक्चर वन और लेक्चर टू sizereduction के कंप्लीट कर लिए। जिन लोगों ने वो नहीं देखे वो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, वो वहाँ जाके देख सकते हैं। सो, आज बात करेंगे hammer mill की। तो hammer mill का प्रिंसिपल की पहले बात करें तो इसका प्रिंसिपल इम्पैक्ट पे वर्क करता है, ठीक है। हमने फर्स्ट लेक्चर में देखा था मैकेनिज्म्स में इम्पैक्ट आया था, तब उसका एग्जांपल हमने hammer mill दिया था। तो ये वर्क करता है प्रिंसिपल इसका hammer mill का इम्पैक्ट पर, ठीक है। The hammer mill obtain on the principle of impact between a rapidly moving hammer mounted on a rotated and the powder material. Okay, तो जो hammer mill होता है कुछ उसका कंस्ट्रक्शन इस प्रकार का होता है। hammer mill का कंस्ट्रक्शन कुछ इस प्रकार का होता है, जिसमें आप कंस्ट्रक्शन लिखना है आपको फर्स्ट। तो आप कंस्ट्रक्शन प्रिंसिपल के बाद कंस्ट्रक्शन लिखोगे तो उसमें क्या आएगा, एक हॉपर आएगा। जो हॉपर क्या करते हैं, हॉपर ये करते हैं उसको आप हॉपर में क्या होगा, पहले समझिए कि hammer mill आपका जो है वो वर्टिकली और हॉरिजॉन्टल हो सकते हैं। उसमें हॉपर क्या करेगा, हॉपर में आपका मटेरियल फीड होगा, मतलब आप वहाँ से मटेरियल डालोगे और लास्ट में आपको वहाँ से फिर रिसीवर में नीचे प्रोडक्ट मिलेगी। ये पूरा आपका जो गेहूँ का आटा पिसवाने जाते हो चक्की पे, सेम टू सेम वैसे ही प्रोसेस है। गेहूँ ऊपर से डाले और नीचे आपको आटा मिला। तो समझिए हॉपर में आपने आपके गेहूँ फीड किए, ऐसे होता है। मटेरियल आपने वहाँ पे फीड किया, वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसमें एक मिलिंग चैम्बर होता है जहाँ पे आपका जो मटेरियल है वहाँ मिलिंग होगा। उसके बाद एक शाफ्ट होता है जिसकी मदद से हैमर रोटेट करता है, ठीक है। और हैमर्स हो गए उसके पास लगे हुए। यहाँ पे छः दिखा है, देखिए one two three four five six six दिखा है। वो चार भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी हो सकते हैं, आठ भी हो सकते हैं, ठीक है। वो कुछ कितने भी हो सकते हैं। और इसके नीचे क्या होती है, एक स्क्रीन होती है। स्क्रीन क्या करती है, स्क्रीन मतलब एक सीव है जहाँ से आपका मटेरियल, वो चारनी होती है ना, सीव चारनी, ऐसे एक स्क्रीन होती है, वहाँ से आपका मटेरियल स्क्रीन होके आपके रिसीवर में आएगा, ठीक है। आपका प्रोडक्ट वहाँ पे मिलेगा। तो ये पूरा कंस्ट्रक्शन होता है इसका। और ये जो पूरा hammer mill बना हुआ, हुआ होता है वो स्टेनलेस स्टील का होता है। और जो हैमर के जो एजिस होते हैं वो क्या होते हैं, या तो फ्लैट होते हैं या फिर शार्प होते हैं, ठीक है। ये होता है।
ये पूरा घूमता रहता है। सिर्फ आप अपने हिसाब से वो स्क्रीन को चेंज कर सकते हो जैसे चाहिए वो, जैसे कि हम आप चक्की वो आटा पिसवाने के टाइम करते हो, जितना आपको जिस हिसाब से sizereduction करना उस हिसाब से आपको स्क्रीन चेंज कर सकते हो, ठीक है। कुछ इस ऐसे कंस्ट्रक्शन होते हैं। तो देखिए construction, the hammer mill can be horizontal और vertical soft type. It is a usually made up of stainless steel with impact surface made up of extremely resisting material. The hammer may have a several shapes. The blade of hammer can be flat edges or sharp edges. The unit is enclosed with a chamber containing a removable screen through which the material passes. Removable screen है, ठीक है, मैंने बोला ऐसे आप चेंज कर सकते हैं आपको जितना चाहिए उस हिसाब से। अब बात करेंगे वर्किंग की, तो क्या होगा वर्किंग में, आप अपना वर्किंग में होगा कि आप यहाँ से हॉरिजॉन्टली, सॉरी आप वर्टिकली यहाँ से मटेरियल डालेंगे, वो हॉरिजॉन्टली जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, वो यहाँ पे मिल करेगा, ठीक है, हैमर के साथ टकरा के आपका मटेरियल साइज रिड्यूस करेगा, ठीक है, वो साइज को रिड्यूस करेगा। और जो साइज रिड्यूस हो रहा है, देखिए जो साइज रिड्यूस हो रहा है वो क्या करेगा, आपका सभी मटेरियल इधर आएगा, ठीक है, आपका मटेरियल सब इधर इकट्ठा होगा, ऐसे साइज रिड्यूस कर सकते हैं। बस जो स्क्रीन में से पास होगा वो इधर आएगा और जो नहीं पास हुआ वो फिर से यहाँ पे घूमेगा। तो इस प्रकार से कुछ आपका क्या होगा, sizereduce का वर्किंग होगा। जो यहाँ पे मटेरियल आएगा यहाँ पे घूमेगा, आपको जितनी स्पीड से चाहे जितना मटेरियल आपको, अ, क्या होगा sizereduce करना है उस हिसाब से स्क्रीन होगी। आप कितनी स्पीड पे घुमा रहे हो म-, अ, ये हैमर्स को, वो भी डिपेंड करता है। और जो मटेरियल नहीं आया वो फिर से घूमता रहेगा और जो, और लास्ट में आपको सभी मटेरियल आपका रिसीव हो जाएगा, sizereduce हो गया, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का होता है। तो चलिए देख लो एक बार working. The hammer are allowed to be in a continuous motion 8000 to 15000 revolution per minute, आठ थाउ-, 8000 टू 15000 आरपीएम है। क्या हुआ, कंटिन्यूअस मोशन में होगा आपका। फिर material is place into hopper which, uh, flows the vertically down and then horizontal, ठीक है। With while hammers are in a continuous motion, the rotating hammers beat the material to yield a smaller particle. Then these particles passes through the screen. वो उसके बाद स्क्रीन से पास होंगे एंड कलेक्ट होंगे आपका रिसीवर में, ठीक है, जैसे मैंने बताया वैसे सेम। उसके बाद, उसके बाद उसके यूजेस की बात करें तो यूज़ क्या है कि उसको बड़े पार्टिकल्स आपका जो डालते हो उसको पाउडर में वो कन्वर्ट कर सकते हैं, वो उसका यूज़ है, ठीक है। बड़े बड़े पार्टिकल्स होते हो तो वो उसको भी आप पाउडर बना सकते हो इजीली। फिर क्या है कि मिल, अ, ड्राई मटेरियल्स और जो भी फार्मास्यूटिकल्स में यूज़ होते हैं, वेट फिल्टर पासिस, केक्स में, ऑइंटमेंट में, वो सब में वो यूज़ होता है।
एडवांटेज की बात करें तो इजी है सेटअप करने में, ठीक है, एक एडवांटेज है। फिर एक एडवांटेज हमने जो यूजेस में देखा कि एक बड़े मटेरियल्स को भी वो पाउडर में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो इसका ये एडवांटेज है। वो स्मॉल स्पेस ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, वो वर्सेटाइल है। और डिसएडवांटेज की बात करें तो क्या है, तो वो क्लॉग हो जाता है, मतलब कि आपकी जो स्क्रीन है समझो वो क्या होगा, ब्लॉक हो जाएगा, ऐसे होगा। और जो स्टिकी मटेरियल, फाइब्रस मटेरियल्स होते हुए उसके अलावा वो यूज़ नहीं होता, ये हो उसका डिसएडवांटेज। सो आज के वीडियो में इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो Please Like कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.